ओम शांति। आज सुनते हैं प्यारे बाबा की 2016-2017 की मुरलियों से निकला हुआ 11 पॉइंट रूपी मक्खन, क्योंकि ये मुरलियाँ पूरी जैसे 11-11 हर टर्न में चलती थी वैसे नहीं चली, कुछ टर्न मिस हुए बाप दादा के रथ के कारण, स्वास्थ्य के कारण, इसलिए थोड़ी मुरलियाँ चली थी। और उनमें भी कुछ मुरलियाँ तो केवल एक एक पैराग्राफ बाबा दृष्टि दे के चले गए, इसलिए 11 पॉइंट निकाली हैं उनसे जो बहुत अच्छी मक्खन की तरह काम करती और ब्रह्मास्त्र का काम करेंगी। तो इसको तो जितनी बार सुनो कम है, नहीं तो कम से कम दो बार तो ज़रूर सुनना है। और साथ साथ खुशखबरी सुनाई, तीन अक्टूबर से जो उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके अव्यक्त मुरलियाँ चली हैं, पहली मुरली की जनवरी उनहत्तर को चली और अब 2017 में पूरी हुई, तो बाबा के तीन वर्षों की मुरलियाँ बहुत हज़ारों भाई बहनों की रिक्वेस्ट, फ़ोन भी आए कि हम बीच में शामिल हुए हैं, हमारा क्या पहले वाला कोर्स नहीं हो सकता रिवाइज। तो आपको सबको खुशखबरी सुनाते हैं, तीन अक्टूबर से पुनः 21 जनवरी उनहत्तर से मुरली मुरलियाँ रिवाइज अर्थात Avyakt Murli पुनः सुनाई जाएंगी। तो जिनका भी बीच में एंटर हुए हैं, शुरू से कोर्स नहीं किया, वो ज़रूर इसको अटेंड करें। और साथ साथ प्यारे बाबा की जिन बच्चों ने पहले दिन से एक भी मुरली मिस नहीं की, तो वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर और सिटी कौन से शहर से हैं और लिखें, एक भी मुरली मिस नहीं की। हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज भेज सकते हैं, nine four one six one five one eight four two. ऐसे नूरे रत्नों को विशेष किसी प्रोग्राम ज्ञान मान सरोवर में आमंत्रित किया जाएगा और विशेष सम्मानित किया जाएगा। साथ साथ जो नया कोर्स फिर शुरू होने जा रहा है तीन अक्टूबर से, सभी भाई बहनों को, क्लास वालों को, सबको बता के उन्हें अब पूरे अटेंशन से इस लक्ष्य से कि एक भी मुरली मिस नहीं करनी। और फिर इस नेक्स्ट कोर्स में फिर पुनः तीन वर्ष के बाद चाहे वो हज़ारों होंगे उनको बुलाएंगे <laughs> ज्ञान मानसरोवर के बड़े ऑडिटोरियम में, उनका विशेष स्नेह मिलन रखेंगे, कुछ भट्टी और ख़ास उन्हें निमंत्रण मिलेगा। तो ये था जो आपको शुभ सूचना। और अब सुनते हैं प्यारे बाबा की 2016-17 की मुरलियों से निकला मक्खन। नंबर वन, स्टूडेंट रूप में और देखा गया है कि जब भी स्टडी करने के रूप में आते हैं तो इनकी शक्ल से ही लगता है कि ये कोई बहुत पढ़ाई में बिजी है, इन्हों को पढ़ाने वाला कौन है। ये अगर ध्यान में रहे तो बेड़ा पार हो गया। हमें भी ध्यान में रहे पढ़ते हुए कौन है हमें पढ़ाने वाला, दुनिया को भी टच हो फिर बेड़ा पार। परमात्मा पढ़ाने वाला ये कभी सुना है क्या कि परमात्मा पढ़ाता भी है, लेकिन इस पढ़ाई में मेजॉरिटी सब पास हो जाते हैं। क्यों? यहाँ का जो टीचर है ऐसी विधि से पढ़ाता है जो सुना वह जैसे छपाई हो रही है, भूलता नहीं है। सब इसी खुशी में पढ़ रहे हैं। हम्म, बाबा ने कहा ऐसे पढ़ाता है जो भूले ना बिल्कुल भी, और इसी खुशी में पढ़ रहे हैं। आपको देख के दूसरों को टचिंग हो, इनको कौन पढ़ा रहा। सेकंड नंबर पॉइंट, ओम शांति शब्द हमारे को शांति की याद दिलाता है। ओम शांति कहने से ही कैसा भी दृश्य सामने आवे, लेकिन ओम शांति का अर्थ अपना ही रूप दिखाता है। ओम शांति कहना स्वतः ही अंदर शांति की लहर फैलाता है। सबके दिल में ओम शांति अपना ही अर्थ फैलाता है। जैसे बाबा शब्द अपना अर्थ फैलाता है ना, ऐसे ओम शांति के शब्द से अपना ही अर्थ दिल में फैलता है। हाँ, एकदम शांति आ जाती है। ओम शांति कहते खुद में भी आ जाती है तो औरों में भी आ जाती है। थर्ड नंबर, जो बाहर मौन का प्रोग्राम बनाते हो ना, तो उसमें भी मन की शांति बढ़ती है, और मन की शांति बढ़ने से ऑटोमेटिकली मुख का बोल भी कम होने लगा है। तो हर एक को अभी इस समय क्या टेंशन देना है, मन के मौन पर। मन का मौन, मन का मौन, हम्म, जानते हो ना कि इतना नहीं जानते हो, शौक रखो इस पर। मन का मौन बढ़ता जाए। मन का मौन बढ़ने से तन का मौन स्वतः ही बढ़ता जाता है। <laughs> इसमें आप सभी अपने अंदर मन का मौन बढ़ाने का पुरुषार्थ प्यार से बढ़ाते चलो।
मन का मौन बढ़ाने का पुरुषार्थ प्यार से बढ़ाते चलो, मन का भी और मुख का भी, तो उससे बहुत अच्छा असर पड़ेगा। फोर्थ नंबर पॉइंट, हर एक के मन में यह उमंग जरूर है कि साकार में बाबा इतना दूर से आता है और बाबा भी दूर से आता है तो बच्चे भी दूर से आते हैं। यह मिलन भी एक और रौनक में ले आता है। हर एक के मन में कितना उमंग है, कहाँ जा रहे हैं बाबा से मिलने। बाबा से मिलना तो अच्छा लगता है, लेकिन कहाँ से कहाँ आकर के पहुँचते हैं, यही हर एक देखता रहता है। फिफ्थ नंबर पॉइंट, सभी के दिल में क्या चल रहा है? बाबा बाबा बाबा। अच्छा है ना, बाबा भी बच्चों के प्यार देखकर खुश होता है कि इतना प्यार इन्हों के दिल में है और कितना दिल से वर्णन करते हैं। देखो बाप दादा की दिल क्या कहती है, बताएं, तुम नहीं सुनाओ तो बाप बताते। हर एक की शक्ल बोलती है, वैसे तो दूर दूर है, नहीं समझें, लेकिन हर एक दिल से बोलते हैं। दिल की बातें बाप दादा के पास पहुंच जाती हैं। सिक्स्थ नंबर पॉइंट, सबके दिल में बाबू के प्यार का गीत कहो, कविता कहो, समाया हुआ है। आज बाबा ने बाबू के प्यार, सबकी दिल में एक ही गीत बज रहा है, वाह मेरे दिल के बाबा, बाबा और मैं, सबकी दिल में यही है ना। मैं और मेरा बाबा दो होते भी एक हैं। हर एक के दिल में यह एक ही बाबा समाया हुआ है। हर एक अपने आप से पूछो, मेरे दिल में कौन है? मेरे दिल में पूछ के तो देखो, मेरे दिल में कौन है। एट्थ नंबर पॉइंट, कितना अच्छा परिवार है। थोड़े समय में परिवार, प्यारा परिवार कैसे इकट्ठे हो गए हैं। <laughs> ऐसा लगता है जैसे हम मिले हुए ही हैं, ऐसे ही मिलते रहेंगे। यह मिलन भी एक वंडरफुल है। एक दो को देख करके खुशी कितनी होती है। यह फलाना भी है, फलानी भी है, वाह, जहाँ देखो वहाँ कितनी मधुरता है। सबके चेहरों पर कौन है? मेरा बाबा। सब आपस में कितने समय के बाद मिले हैं। इतना परिवार मिला है, यही खुशी है।
परिवार को देख करके खुशी होती है ना, इतना बड़ा परिवार है, परिवार की खुशी, इतना बड़ा परिवार 12 लाख भाई बहनों का किसको मिलेगा? कहीं नहीं मिल सकता। हम कितने लकी स्टार हैं और ये प-, परिवार का ही प्यार चला रहा है। नाइन्थ, अभी बाबा फरिश्ता भाव का रूप प्रकट करता है। अभी एक सेकंड में फरिश्ता, एक सेकंड में साधारण, यह प्रैक्टिस करते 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 फरिश्ता बन ही जाएंगे। अभी फरिश्ते स्वरूप में रहना, ज़्यादा समय फरिश्ते स्वरूप में इस दुनिया में संगम युगी फरिश्ता रूप यह कुछ समय रहेगा, यह फरिश्ता रूप कुछ समय आपके साथ रहेगा। टेंथ नंबर पॉइंट, क्योंकि समय नाजुक आना ही है और ऐसे समय पर शांति की शक्तियों द्वारा टचिंग पावर और कैचिंग पावर बहुत आवश्यक होगी। ऐसा समय आएगा जो साधन कुछ नहीं कर सकेंगे, पड़े के पड़े रह जाएंगे। <laughs> अभी तो यूट्यूब वगैरह सब मिल रहा है ना, टाइम वो भी आएगा, कुछ नहीं कर सकेंगे। सिर्फ आध्यात्मिक बल बाप दादा के डायरेक्शन की टचिंग कार्य करा सकेगी। तो अपने में चेक करो, बाप दादा के ऐसे समय में मन और बुद्धि में टचिंग आ सकेगी। इसमें बहुत काल का अभ्यास चाहिए। इसका साधन है मन बुद्धि सदा ही, कभी-कभी नहीं, सदा क्लीन और क्लियर चाहिए। क्लीन और क्लियर, फिर सदा काल का आ सकता है। लास्ट पॉइंट इलेवेंथ, संगठन हमको बहुत प्यार से स्नेह से लेके चल रहा। अकेला भी चलते हैं, लेकिन संगठन की मदद अभी जरूरी है। जब संगठन की बात आती है तो सबके चेहरे बदल जाते हैं। वैसे तो हमारे अंदर सबकी याद है और सबके अंदर हमारी याद है। हम अकेले नहीं चलते, संगठन में चलते हैं। संगठन हमको अपना बना के मिला के चला रहा है और संगठन की जो शक्ति है वह भी सिखाती है संगठन कितना प्यारा होता है, चलते फिरते कितना संगठन का फायदा होता है। हम्म, मतलब बाबा ने कहा इस समय जो बहुत ज़रूरी है, संगठन की मदद, वो बहुत ज़रूरी है विभिन्न परिस्थितियों में। तो सदा संगठन का भी नशा रहो, संगठन में रहना सीखो, उसके बहुत फ़ायदे हैं। अच्छा, ओम शांति। ये था 2016-17 की मुरलियों से निकला हुआ मक्खन। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।